बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए प्योर degi style chicken biryani की Recipe लेके आया हूं, जिसमें पूरे one kg rice और one kg chicken की Recipe होगी। इसमें हर चीज़ जो है वो परफेक्ट मेजरमेंट्स के साथ होगी और एक एक चीज़ मैं आपको टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बताऊँगा, ताकि जब आप इसको फाइनली बताएं बनाएँ तो मक्खन जैसी बोटी हो और चावलों की खुशबू ऐसी के खाने के बाद भी आपके हाथों से, उंगलियों से नहीं जाएगी। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। one kg हमारे पास चिकन है, जिसको हमने ऑफ कोर्स बहुत ही अच्छे से धो लिया था। बोटियों का साइज़ आप अपनी मर्ज़ी से कर सकती हैं, ठीक है। अब इसमें हमने दही ऐड करना है एक पाव, ठीक है, अच्छे से फेंट कर। दही ज़्यादा इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि इससे बोटी बहुत सॉफ्ट होती है और इसका फ्लेवर जो है वो बेहतर हो जाता है। चलें जी, अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट हमने दो टेबल स्पून ऐड करना है, ठीक है। अगली चीज़ हमारे पास है ब्राउन अनियन, ठीक है, फ्राइड अनियन जो होते हैं, ये तकरीबन छः से सात टेबल स्पून ऐड करेंगे। और खुश्क मसालों में दालचीनी का एक टुकड़ा, तीन से चार छोटी इलायची, तीन बड़ी इलायची, लौंग दस से बारह, तीन से चार बादियन के फूल हैं, वन टीस्पून काली मिर्च है और वन टीस्पून ही ज़ीरा है। तेज़ पत्ते दो से तीन छोटे, अगर बड़े हों तो एक काफ़ी है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें, एक भी चीज़ आपने मिस नहीं करनी इसमें से, ठीक है, ये बहुत ही ज़रूरी सभी चीज़ें। वन टेबल स्पून नमक यहाँ पे जाएगा, कुछ चावलों में भी ऐड करेंगे तो वो याद रखिएगा दो दफ़ा नमक है। वन टेबल स्पून भर के पाउडर जाएगा, लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च का, ठीक है। यह है हमारे पास जायफल जावित्री का पाउडर वन टीस्पून, खुशबू फ्लेवर बहुत स्पेशल हो जाता है। साथ ही वन टेबल स्पून खुश धनिया पाउडर ऐड करेंगे और ज़ीरा भी इसमें हम हाफ टी स्पून पाउडर वाली फॉर्म में ऐड करेंगे। यह है हमारे पास बिरयानी मसाला, कोई भी मार्केट का यूज़ कर लें या इसकी Recipe मेरे चैनल पे मौजूद है, ऑप्शनल है, इसकी जगह आप गरम मसाला भी ऐड कर सकती हैं। थोड़ा सा फूड कलर जाएगा यहाँ पे वन फोर्थ टी स्पून। इमली बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें दो टीस्पून ऐड कर दें या वन टेबल स्पून, और आठ से दस ये हमारे पास हैं आलू बुखारा ड्राई वाले। ये दो चीज़ें इनके बगैर बिरयानी नहीं बनती, ठीक है। जो एक करारापन, एक खट्टापन होता है वो इन्हीं से आता है। अब दो से ढाई कप इसमें हम पानी के ऐड कर देंगे क्योंकि ये degi स्टाइल है, इसमें हमने प्रेशर कुकर नहीं यूज़ करना। सभी चीज़ों को यहाँ पे हमने मिक्स कर देना है और ये देखिए माशाल्लाह से इस टाइप की इसकी लुक आ जाएगी। अब यहीं पे हमने, अभी हमने चूल्हा ऑन नहीं किया, ये नीचे ही अभी कढ़ाई तो पैन, तो इसके अंदर हमने यहीं पे डेढ़ कप जो है कुकिंग ऑयल या घी का ऐड कर देना है, ठीक है। जो degi स्टाइल प्योर होता है उसमें घी यूज़ होता है, लेकिन घरों पे हमारे नॉर्मली ऑयल यूज़ होता है, तो हम ऑयल ही इसके अंदर रखेंगे। अब यहाँ पे टेक्निक क्या है ओवरऑल, ओवरऑल ये कि सभी चीज़ों को ऐसे मिक्स करना बहुत आसान होता है, किसी चीज़ को आपने टाइम नहीं देना। उसके बाद आपने इसको रख देना है फ्लेम के ऊपर और एक दफ़ा हाई फ्लेम ताकि इसको बॉयल आ जाए। उसके बाद आपने लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर इसको पकाना होता है आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। उससे जो है मीट का फ्लेवर बहुत स्पेशल होता है और मसालों का भी। चलें जी बिस्मिल्लाह। अब आपने ढेर सारा पानी लेना है, दो बादियन के फूल, चार हरी मिर्चें, ज़ीरा वन टीस्पून दालचीनी का टुकड़ा, तेज़ पत्ते इसमें ऐड कर देने हैं। याद रखिएगा पानी की क्वांटिटी ज़्यादा होनी चाहिए। दो टेबल स्पून सिरका इसमें जाएगा ताकि चावल वाइट वाइट और खिले खिले रहें, एक दूसरे के साथ जुड़े नहीं, ये बहुत ज़रूरी होता है। वन टेबल स्पून नमक जाएगा इसके अंदर और one tablespoon cooking oil add कर देंगे। ठीक हो गया। अब इसके अंदर आपने चावल नहीं ऐड करने, ढककर रख देना है कब तक, जब तक कि अच्छे से इसमें बॉयल नहीं आ जाता। पानी की क्वांटिटी मैं फिर बता दूं, आपने ज़्यादा रखनी, कम रखेंगे तो चावल जुड़े जुड़े होंगे। अब वन के जी हमारे पास पुराने राइस हैं कायनात के और इसको हम इसमें ऐड कर देंगे, जिसको मैंने कोई आधा घंटा पहले भिगो के रखा था। चावल भिगो के अगर रखें तो चावल टूटते नहीं हैं, चावल अगर कम देर भिगोए हुए हों तो वो भी टूट जाते हैं, ठीक है। कम से कम आधा घंटा भिगो के आपने रखना है। उसके बाद थोड़ा सा चम्मच हिला देंगे। और एक बहुत अहम बात, चावल कभी भी लो फ्लेम के ऊपर बॉयल नहीं किए जाते, ठीक है। मीडियम टू हाई फ्लेम होता है, फुल हाई नहीं होता, मीडियम टू हाई। जब इसको बॉयल आना शुरू हो जाता है तो हाई से आप थोड़ा सा फ्लेम कम कर दें, ठीक है। ढक्कन टेढ़ा सा रख देते हैं ताकि ये पानी उबले भी ना, ऊपर भी ना आए। अब यहाँ पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम इसकी आपको कंडीशन दिखाते हैं, एक्चुअली मैं दिखाता हूँ। तो ये देखें, ये तकरीबन सेवेंटी एटी परसेंट डन है। यहीं पे आपने इसको निकाल के छान लेना है और ठंडा पानी ऊपर नहीं ऐड करना। दूसरी तरफ हमारा जो चिकन है वो अच्छे से गल चुका है। मैंने इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे ऊपर रखा था, जिससे मसाले भी बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं, ऑयल ऊपर आ चुका है। यहाँ पे हम इसमें अदरक, पुदीना, धनिया, हरी मिर्चें और लेमन ऐड करेंगे, ठीक है। ये सभी चीज़ों का स्क्रीनशॉट ले लें, एक भी चीज़ आपने मिस नहीं करनी। और यहीं पे टमाटर ऐड करेंगे, देगी रेसिपीज़ में टमाटर यहीं पे ऐड किए जाते हैं। अब ये बाकी जो है ये मसाले ये दम के दौरान पकेंगे, टमाटर भी नरम होंगे और एक जूसी सा आपको यहाँ पे माहौल मिल जाएगा। अब चावल जिनको हमने निकाला था गरम गरम इसके ऊपर ऐड कर देंगे। याद रखिएगा फिर से मैंने इनके ऊपर ठंडा पानी नहीं डाला था क्योंकि अभी इसमें कसर है जो हमने दम में पूरी करनी थी। अगर हम ठंडा पानी डाल देते तो उन्होंने सख्त हो जाना था, फिर कभी भी ये अब सही से पकते नहीं हैं, ठीक है। अब इनको हम यहाँ पे थोड़ा सा प्लेन कर देंगे और इसके ऊपर हम एक दो चीज़ें ऐड करेंगे। तो उसमें डिफरेंट प्रायोरिटीज़ है। मैं इसके ऊपर ब्राउन प्याज ऐड कर रहा हूँ और यहाँ पे ऐड कर रहे हैं हम थोड़ा सा फूड कलर, ठीक हो गया। अब यहाँ पे आपने इसको दम लगाना है, नीचे तवा रख के कोई पंद्रह से बीस मिनट का। पहले एक मिनट फ्लेम को हाई करते हैं ताकि तवा अच्छे से गर्म हो जाए, उसके बाद लो कर देते हैं और फिर हमने इसको फ्लेम पे रखना है दम पे पंद्रह से बीस मिनट। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पे देखिएगा माशाल्लाह से आपको ऐसी खुशबुएं आएंगी पूरे घर में कि आपका दिल खुश हो जाएगा। चलें जी चलते हैं फाइनल लुक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे माता मकानों में। तो मेरे प्यार सो बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खुशबूदार, बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही चटपटी degi style biryani तैयार है, chicken biryani तैयार है। इसी तरह चिकन पुलाव की Recipe के लिए, मटन पुलाव की रेसिपीज़ के लिए, यमी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में याद रखें। वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।